हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? BeingSmart में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज की ये वीडियो है Redmi Note 4 के टिप्स, ट्रिक्स और Hidden Features का पार्ट थ्री। और अगर आप लोगों ने पार्ट वन और टू नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, तो आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। और गाइज इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें क्योंकि इस वीडियो के लास्ट में मैं इस फ़ोन का बहुत ही स्पेशल फीचर बताने वाला हूं। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो इस बटन पे दबा के कर सकते हैं और इस बेल आइकन को भी क्लिक कर दें तो दैट जब भी हम कोई नई वीडियो डालेंगे तो आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के रिसेंट टास्क में जाएं तो आप देख सकते हैं आपने जितने भी एप्लीकेशन यूज़ करे हैं वो सारे एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएंगे। किसी भी एप्लीकेशन को अगर आप बंद करना चाहते हैं तो उसको ऊपर स्लाइड कर सकते हैं, पर अगर आप उसे नीचे स्लाइड करेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, लॉक और इन्फो। इन्फो से बेसिकली आपको उस एप्लीकेशन की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। और ये लॉक ऑप्शन किस लिए है, अगर आप किसी भी एप्लीकेशन को लॉक कर देंगे तो आप देखेंगे ऊपर की साइड उसमें एक लॉक बना जाएगा। अब इस लॉक का क्या फ़ायदा है, नॉर्मली आप लोग जानते ही होंगे कि आपके फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन चलती है तो वो आपके रैम का कुछ हिस्सा लेती है। और मल्टीटास्किंग का बेस भी यही है कि आपकी अगर मान लीजिए तीन जी बी रैम है और दस एप्लीकेशन आपने एक साथ ओपन कर रखी है तो वो सारी दस एप्लीकेशन आपके रैम का कुछ हिस्सा अपने अंदर स्टोर करती हैं सो that वो अच्छे से चल सकें। तो अब इस लॉक का हमें क्या फ़ायदा है, तो गाइज़ मान लीजिए आप कोई गेम खेल रहे हैं, गेम खेलते टाइम आपको दोबारा से किसी और टास्क पे स्विच करना है तो आपने गेम को मिनिमाइज़ किया, दूसरे टास्क पे गए, अपना काम करा और दोबारा से गेम पर आए तो आपने देखा कि आपका गेम फिर से रीस्टार्ट हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम किस लिए होती है, तो बेसिकली पूरा खेल रैम मैनेजमेंट का है। आप बहुत सारी एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आपका रैम का बहुत सारा पार्ट यूज़ होगा। उसी तरह जब आप गेम ऑन करते हैं तो आपका रैम का एक बड़ा हिस्सा वो गेम ले लेती है और उसके पीछे अगर आप जो भी एप्लीकेशन खोलेंगे वो सारे भी रैम का आपका छोटा-छोटा हिस्सा लेती रहेंगी। तो जब आपने तो जब आप अपने गेम से दूसरे एप्लीकेशन पे गए तो आपकी गेम का जो थोड़ा सा हिस्सा था वो एप्लीकेशन को ओपन करने में काम आ गया, जिसकी वजह से आपकी गेम के पास जो रैम थी वो कम हो गई और आप जब दोबारा गेम पर गए आपकी गेम रीस्टार्ट हो गई क्योंकि उसके पास उतनी मेमोरी नहीं थी जितनी उसको चलने के लिए चाहिए। तो यहाँ पे ये लॉक ऑप्शन हमारे बहुत काम आएगा। आपको सिंपली क्या करना है, गेम ओपन करनी है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको कोई एप्लीकेशन दिखा देता हूँ। ओपन करनी है और उसे एक बार नीचे की ओर स्लाइड करके लॉक कर देना है। जैसे ही आप लॉक कर देंगे उससे क्या होता है, आपकी गेम ने जितनी भी रैम ले रखी होती है वो परमानेंटली उसमें स्टोर हो जाएगी और अगली बार आप अगर किसी और टास्क पे स्विच करेंगे तब भी आपके गेम ने जो मेमोरी ले रखी है उस पर बिल्कुल असर नहीं पड़ेगा, वो परमानेंट उसमें स्टोर रहेगी और दोबारा अगर आप गेम पर आएंगे वो तो गेम वहीं से रिज्यूम हो जाएगी जहां आपने छोड़ी थी, दोबारा रिस्टार्ट नहीं होगी।
और इसका एक और अच्छा फ़ायदा है, मान लीजिए आपने जल्दबाजी में क्लियर ऑल का बटन दबा दिया तो आप देखेंगे क्लियर ऑल का बटन दबाने के बाद भी जिस एप्लीकेशन को हमने लॉक कर रखा था वो एप्लीकेशन अभी भी ओपन है। तो इसका ये भी एक और फ़ायदा है कि आप कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं और गलती से आपने क्लियर ऑल दबा दिया तो आपकी वो एप्लीकेशन बची रहेगी मेमोरी में। गाइस, कई बार क्या होता है कि आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होती है जिससे आपको बहुत सारी नोटिफिकेशन मिलती है जो कि बहुत डिस्टर्बिंग होता है और एक टाइम के बाद इरिटेटिंग हो जाता है। तो अगर आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन पे इस वक्त एक नोटिफिकेशन आई हुई है, तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है। अगर आप इसको राइट स्लाइड कर देंगे तो ये नोटिफिकेशन यहाँ से चली जाएगी, बट अगर आप इसे लेफ़्ट स्लाइड करेंगे तो आप देख सकते हैं राइट साइड को एक छोटा सा ऑप्शन आ गया। इस ऑप्शन पे क्या फ़ायदा है, आप इस ऑप्शन पे टैप करके इस एप्लीकेशन से आने वाली सारी नोटिफिकेशन को बंद कर सकते हैं। तो बेसिकली क्या होगा, इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन से आपके फ़ोन पे दोबारा कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगी और अगर आप चाहते हैं इसको दोबारा से ऑन करना तो सेटिंग में जाके इसको दोबारा से ऑन कर सकते हैं। ऐसे ही आप बाकी जितनी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं उनके लिए भी आप नोटिफिकेशन चाहें तो बंद कर सकते हैं इस ट्रिक को यूज़ करके। दोस्तों, अगर आप अपनी सेटिंग पे जाएंगे और सेटिंग में आप सिस्टम ऐप्स पे क्लिक करेंगे, उसके अंदर आप कॉल सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। सबसे पहला ऑप्शन है हमारा कॉल रिकॉर्डिंग। अब यहाँ पे क्या होता है, अगर मान लीजिए आपको कॉल रिकॉर्ड करनी है, नहीं करनी, वो सारी सेटिंग आपको यहाँ मिलती है। सबसे पहले आप देखेंगे तो कॉल रिकॉर्डिंग नोटिफिकेशन है, तो अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो वो यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके नीचे है रिकॉर्ड कॉल्स ऑटोमेटिकली, तो इस ऑप्शन को अगर आप ऑन कर देंगे तो जब भी आप कोई कॉल करेंगे या आपके पास कोई कॉल आएगी तो ऑटोमेटिकली आपकी सारी कॉल्स रिकॉर्ड हो जाएंगी। और इसके नीचे है रिकॉर्ड कॉल्स फ्रॉम, तो अगर आप चाहते हैं कोई पर्टिकुलर नंबर से कॉल रिकॉर्ड करना या अपनी सारी कॉल रिकॉर्ड करना तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप सिलेक्टेड नंबर पे क्लिक करेंगे तो आपसे एक कस्टम लिस्ट पूछेगा, लिस्ट पे क्लिक करके ऐड नंबर्स पे क्लिक करेंगे तो ये आपसे उन कॉन्टैक्ट्स के बारे में पूछेगा जिनकी आप कॉल रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो वो सारे काम आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके नीचे अगर आप ऑप्शन देखें आपको एक इनकमिंग कॉल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। इस सेटिंग में आपको पांच बहुत ही अच्छे फीचर मिलते हैं। सबसे पहला है फ्लिप टू साइलेंस रिंगर। इस ऑप्शन को अगर आप ऑन करेंगे तो मान लीजिए आपका आप मीटिंग में हैं या फिर आप कहीं पे भी आपका फ़ोन बजने लग गया, तो अगर आप अपने फ़ोन को फ्लिप करके रख देंगे तो आपके फ़ोन की रिंगटोन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगी। और ये फीचर वाइब्रेशन पे काम नहीं करता, वाइब्रेशन आपकी तब भी होती रहेगी। दूसरा ऑप्शन है क्विट रिंगर when lifted. तो अगर मान लीजिए आप, आपका फ़ोन कहीं पे रखा हुआ है और उस पर कोई कॉल आ रहा है, तो जैसे ही आप फ़ोन को अपने हाथ में उठाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी रिंगटोन बंद हो जाएगी और वाइब्रेशन ऑन रहेगा। तीसरा ऑप्शन है फ्लैश when ringing. आप लोगों ने देखा होगा आईफोन में फीचर होता है जब भी कोई कॉल आता है तो उसकी फ्लैश ब्लिंक करती है। और एंड्रॉयड में इसके लिए काफ़ी एप्लीकेशन भी है जिसको यूज़ करके आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में भी ऐसा कर सकते हैं। बट Redmi Note 4 में ये इनबिल्ट फीचर है। इस ऑप्शन को आप ऑन करेंगे तो जब भी आपके फ़ोन में कॉल आएगा आपका फ्लैश ऑन ऑफ होगा। उसके नीचे है प्रॉक्सिमिटी सेंसर। तो प्रॉक्सिमिटी सेंसर के बारे में आप लोगों को पता ही होगा, जब भी आप कोई कॉल पिक करते हैं और फ़ोन को अपने कान पे लगाते हैं तो ये सेंसर ऑन हो जाता है और आपकी स्क्रीन को डीएक्टिवेट कर देता है जब तक आपका फ़ोन आपके कान पे रहे। तो उस चीज़ की सेटिंग आप यहाँ कर सकते हैं। सबसे नीचे है आपका म्यूट फर्स्ट रिंग। इस ऑप्शन में अगर आपके पास अननोन नंबर से बहुत कॉल आते हैं तो इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपके पास किसी अननोन नंबर से पहली बार कॉल आएगा तो आपका फ़ोन कभी नहीं बजेगा, फिर चाहे वो रिंगिंग में हो, वाइब्रेशन पे हो, वो फ़ोन बिल्कुल नहीं बजेगा। बट अगर उसी नंबर से दोबारा कॉल आता है तब आपका फ़ोन बजेगा। अगला ऑप्शन हम देखते हैं आइडेंटिफाई अननोन नंबर्स। तो इस ऑप्शन पे आप क्लिक करके देख सकते हैं, जब भी आपके पास किसी अननोन नंबर से कॉल आती है तो उसका कॉलर आईडी ये इंटरनेट पे सर्च करके, उसकी लोकेशन सर्च करके आपको बता देगा। वैसे तो मैं फीचर यूज़ नहीं करता तो इसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता। अगला है ब्लॉक लिस्ट। अगर आप किसी भी नंबर को ब्लॉक करना चाहें तो वो नंबर आप यहाँ से ब्लॉक कर सकते हैं, या अगर आप अपने कोई मैसेजेस ब्लॉक करना चाहते हैं तो वो सेटिंग भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। सबसे नीचे देखें तो आपको मिलेगा एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग में सबसे पहले आप आंसर एंड कॉल सेक्शन में जाए तो आप देखेंगे कॉल बैकग्राउंड। तो यहाँ पे आपको क्या ऑप्शन मिलता है कि जब भी आप किसी को कॉल करते हैं तो आपका एक डिफ़ॉल्ट बैकग्राउंड आता है। अगर आप चाहें तो उसे चेंज कर सकते हैं, चेंज करके आप उसे अपने लॉक स्क्रीन की तरह कर सकते हैं। तो जो भी आपने अपने लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर बनाया होगा वो आपकी कॉलिंग स्क्रीन पे आ जाएगा। अगला है vibrate when your call is answered. तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है गाइज। तो गाइज नॉर्मली आप जब किसी को कॉल लगाते हैं तो आपको फ़ोन कान पे लगा के रखना पड़ता है, सो दैट जब भी कोई हेलो बोले तो आपको पता चल जाए। इस फीचर से क्या होगा कि आपको फ़ोन कान पे लगाने की ज़रूरत नहीं, आप कॉल मिला के छोड़ दीजिए और अपने हाथ में रखिए। जब भी कॉल कनेक्ट होती है या कोई हेलो बोलता है तो आपका फ़ोन बहुत कम टाइम के लिए वाइब्रेट होगा, जिससे आपको पता चलेगा कि सामने वाले ने फ़ोन उठा लिया और तब आप अपना फ़ोन कान पे लगा सकते हैं। उसके नीचे है क्विक रिस्पॉन्स। तो अगर आप किसी कॉल को रिजेक्ट कर देते हैं तो उसके बाद आप चाहें तो कोई भी कस्टम मैसेज भेज सकते हैं, वो मैसेज आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। और गाइस उसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको बेसिक सेटिंग मिलती है, आप देख सकते हैं। और आज का स्पेशल फीचर है गाइस, सबसे ऊपर डायलर ऑप्शन में आप देख सकते हैं डायल पैड टच टोन्स। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो आपसे तो सबसे पहले तो आपसे पूछेगा कि आपको डायल पैड टोन्स ऑन रखनी है, तो वो चीज़ आपको सिलेक्ट करनी है। उसके नीचे आप देख सकते हैं आपको टोन्स पूछेगा, तो टोन्स में आप पे दो ऑप्शन है, या तो डिफ़ॉल्ट या पियानो कीज़। डिफ़ॉल्ट तो आप लोगों को पता ही होगा जो पी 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 आवाज़ आती है, और पियानो कीज़ में क्या होता है, अगर आप पियानो कीज़ सिलेक्ट करेंगे और अब अगर आप अपने फ़ोन में।
अब अगर आप अपने फ़ोन में कोई नंबर डायल करेंगे तो आप देखेंगे जैसे जैसे आप नंबर डायल करेंगे एक पियानो का म्यूज़िक बनता है। तो अगर आप म्यूज़िक लवर हैं या म्यूज़िक अच्छा लगता है या पियानो बजाते हैं तो इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं, नहीं तो खाली टाइम में बैठे बैठे भी कुछ भी कर सकते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। अगर वैसे तो मेरे को पियानो बजाना नहीं आता, बट आप लोगों के लिए मैं बजाने का ट्राई करता हूँ। तो आपके लिए मैं एक बॉलीवुड मूवी से एक सॉन्ग का स्टार्टिंग ट्यून बजाऊंगा। अगर आप लोग वो गाना पहचान जाते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा उस गाने का नाम।